All right ladies and gentleman, so ये वीडियोस जेंटलमैन के लिए होने वाली है, तो लेडीज़ कृपया ना देखें इसको, देखनी है तो देखो लेकिन अपने रिस्क पे देखो। ओके, तो यार देखो आज हम बात करेंगे डार्क साइड ऑफ गर्लफ्रेंड्स। हालांकि अच्छे साइड्स भी होते हैं, लड़कियां सपोर्ट करती हैं, बहुत अच्छा होता है, मुझे अच्छा लगता है लोगों को देख देख के, हम्म, पर ना डार्क साइड ज़्यादा है, हर चीज़ के ना डार्क साइड बहुत ज़्यादा है। हम्म, आज हम डिस्कस करेंगे। अभी ना रिसेंटली मैं ना एक रील देख रहा था, रील देख रहा था इंस्टा पे, ऐसे ही स्क्रॉल करते रहते हैं ना, रात को सोते हैं, थोड़ा बहुत कर लेते हैं, हाँ। तो उसमें क्या था, एक लड़की ने लड़के को बुलाया कि भाई आज आओ मिलते हैं। वो वाली नहीं वीडियो, ये दूसरी है, पहले बनाई थी वो नहीं है, ये अलग है। तो उसमें बुलाया था, अब लड़की ने अपने घर पे बुला लिया, तो वो करने लग गए गुटर को। अब भाई साहब लड़के के, लड़की के घर वालों को पता चल गया, खुदा ना खास्ता कैसे, हम्म। तो उसके पेरेंट्स आ गए, पेरेंट्स आ गए तो लड़के की कुटाई कर दी, बॉय की अच्छे से, और उस लड़की ने भी कुटाई कर दी सबके सामने कि भाई ये तो मेरे को छेड़ रहा है, ये है देखो, आ, मतलब दिखाने के लिए कि भाई मेरी कोई गलती नहीं, ये खुद ही आया था और वो पेल दिया अच्छे से। हम्म। अब देखो यार दिक्कत ये नहीं है, दिक्कत पता है क्या दिक्कत, मुझे क्या दिक्कत है मैं आपको सही बताऊँ, मुझे दिक्कत प्यार व्यार से नहीं है, दिक्कत है कि अ, लड़का प्यार करे लड़की प्यार करे, मतलब दोनों करते हैं, सब कुछ दोनों करते हैं, ठीक है। प्यार तो दोनों ने करा, मिले भी दोनों ने, बातें भी दोनों ने की, इंजॉय भी सबने किया, दोनों ने किया, लेकिन बात जब आती है ना, जब पिटता कौन है, लड़का, लड़की नहीं पिटती। उसके घर वाले उसको भी तो मार सकते थे, भाई तूने हरामजादी तूने क्यों बुलाया है, लेकिन नहीं, पिटेगा कौन, लड़का। क्यों? क्योंकि पुरुष प्रधान है, पैट्रियार्कल सोसाइटी है, वो पिट गया। अब उसकी क्या गलती थी, उसकी बस ये गलती थी वो उसके बुलाने पे चला गया। अरे लड़की ये भी तो कह सकती थी कि भाई मैंने बुलाया है, इसको मत मारो, हम प्यार करते हैं आपस में, मतलब उसको बचा सकती थी, नहीं, लेकिन उसने क्या करा, खुद उसको मारा। और मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि ना ये ह्यूमन नेचर है, ह्यूमन नेचर ये है कि ना वो अपने आप को बचाता है इंसान। वो बहुत कम लोग होते हैं जो गिल्टी फील कर लेते हैं कि हाँ भाई प्लीड कर लेते हैं कि मैंने मैंने गलती करी है, लेकिन ना अपने आप को बचाते हैं लोग। कोई कितना बड़ा गलती कर दे वो अपने आप को बचाएगा, वो ये नहीं कहेगा मैं चोर हूँ, ठीक है। और हालांकि वो चोर है लेकिन वो कहेगा नहीं कभी भी नहीं। ये ह्यूमन नेचर है यार, you know human, I know human nature. तुम इंसान को जानते हो, मैं इंसानी फितरत को जानता हूँ, ठीक है। तो सुन लो, तो क्या हुआ, वो पीट दिया अच्छा सा, मतलब कूट दिया बढ़िया। हम्म। अब दिक्कत क्या है, दिक्कत यार ये है, अब मान लो उसके ऊपर वो लगवाएंगे कि भाई अगर मान लो लड़की नाबालिग हुई तो उसको बोलेंगे भाई पोक्सो एक्ट लगाएंगे हम, आ, अंदर करवाएंगे, ये करवाएंगे। जस्ट because of प्यार के चक्कर में लड़का फंस गया, हम्म, लड़की को कोई वो नहीं, यानी कि लड़की की कोई गलती नहीं है, कुछ नहीं है। हालांकि कोऑपरेशन उसने भी करा भाई, उसकी बिना मर्जी के कोई घर में कैसे आ जाएगा, तुम ये बताओ, तुम किसी के घर में बिना मर्जी से चले जाओगे? हैं, खुद सोचो, कोई भी मतलब खुद डर लगता है यार, डर लगता है, तुम कैसे चले जाओगे किसी के घर में, हैं, कुटोगे नहीं नॉर्मल। उस लड़की ने उसको बुलाया, सब कुछ करा, फिर वही फंसा दिया। हम्म, मतलब जब फटने की आए बारी तो लड़के पे डाल दो सारा कुछ, और वैसे मज़े लो, कोई दिक्कत नहीं है, वैसे मतलब बाबू सोना करते रहो, चिल करते रहो, लड़के को लूटते रहो, मज़े लेते रहो, लेकिन जब बारी आए ना फटने, मतलब उसकी डर पिटने की और उसकी, तब सारा जोर लड़के पे डाल दो, फंस जाता है, ठीक है। ये तो हो गया चलो एक छोटा सा केस नॉर्मल। अब मैं तुम्हें ना डार्क साइड बताता हूँ गर्लफ्रेंड रखने का। हम्म। देखो टाइम वेस्ट तो है ही है, वो तो तुम्हें पता ही है, लेकिन मैं आपको अंदर की बातें बताता हूँ बहुत तगड़ी वाली।
बहुत बार क्या होता है ना, जैसे ना लड़कियाँ क्या करती हैं, मान लो रिलेशनशिप में, ठीक है, अब लड़की का किसी और से अफेयर है या फिर कोई चक्कर है या कोई भी है। मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था एक वीडियो में, ओयो वाली में, नहीं देखी तो देख लेना, इधर उधर आ रही होगी। तो उसमें ना क्या था, एक लड़का लड़की कपल थे और लड़के को डाउट था कि भाई मेरी बंदी का कहीं अफेयर है, तो उसने बोला भाई अपना फ़ोन दिखा, तो वो फ़ोन छीनने लग गया, तो वो छीना झपटी में ना लड़की के यहाँ लग गई, ठीक है। अब लड़की ने क्या करा, देखो दे प्ले माइंड गेम्स, तो उसने क्या करा, अपने आप को बचाने के लिए हंड्रेड नंबर पे कॉल कर दिया, तो पुलिस आ गई और लड़के को बोल दिया भाई इसने तो मेरे साथ ऐसे ऐसे छेड़छाड़ की, ज़बरदस्ती करने की कोशिश की। क्यों? अपने आप को बचाना था, अपनी मतलब इंस्टा नहीं दिखानी थी, व्हाट्सएप नहीं दिखानी थी, समझ रहे हो, अपने आप को बचाने के लिए उसको फंसा दिया। अब वो लड़का लपेटा गया, बेचारे की बेइज्जती हुई और मतलब गाड़ी भी उसकी, सब कुछ उसकी, मतलब उसी में उसको फंसा दिया, गाड़ी में बैठे थे वो। और दूसरा क्या होता है, आपको एक एग्जांपल और देता हूँ। एक लड़का था, उसका किसी लड़की से अफेयर था, मैरिड लड़की थी वो। अब देखना डार्क साइड बता रहा हूँ मैं तुम्हें, हैं, मैरिड थी लड़की, तो उसके साथ क्या हुआ, तो <clears throat> वो चैट करते थे आपस में, चैट करते थे, पिक भेजते थे, फ़ोन वोन करते थे आराम से। तो एक दिन क्या हुआ, उसके हस्बैंड ने देख लिया होगा, मुझे पक्का नहीं पता, मैं आपको बताऊंगा, तो उसने देख लिया होगा, तो वो उसको बोलने लग गया कि भाई मैं तेरी कंप्लेन करूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा, इतने पैसे दे, ये दे, वो दे। तो उसने मेरे को कॉन्टैक्ट किया, किसने, लड़के ने, जो उसको धमकी दे रहा था। तो बोल रहा है कि सर उसका पति ऐसे ऐसे बोल रहा है मेरे को, और आ, मैंने कहा अच्छा क्या क्या बोल रहा है, तो उसने बोला कि भाई ऐसे बोल रहा है कि तेरी कंप्लेन करूँगा, थाने में आ रहा हूँ मैं, तुम्हारे वहाँ पे ये आ रहा हूँ, तेरा एड्रेस पता है मेरे को, और ये आ रहा हूँ तेरे वहाँ पे कंप्लेन करूँगा, तो भाई तू मेरी वाइफ के साथ ऐसे ऐसे मतलब अफेयर में ये है वो है, और इतने पैसे दे, नहीं तो फिर मैं वो नहीं करूँगा। तो मैंने उसको बोला, मैंने कहा देख भाई लॉजिक यूज़ कर, पहली बात तो अफेयर करना कोई क्राइम नहीं है, ठीक है, adultery is no longer a crime after two twenty after two zero one eight, सितंबर दो हज़ार अठारह के बाद कोई अफेयर क्राइम नहीं, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, landmark judgement Joseph Sine versus Union of India. दूसरी बात, अगर मान ले उसका तेरा मतलब तू पकड़ा ही जाता, मान लो उसकी बीवी का अफेयर पकड़ा जाता, तो वो पैसे की क्यों डिमांड करता? वो ये कहता ना भाई तेरे को तो छोड़ूंगा नहीं, तेरे को मारूंगा, तूने मेरी मतलब समझ रहे हो। तो मैंने बोला कि ये उसका पति नहीं है, ये वही लड़की है, बस तेरे से पैसे हड़पने के लिए ये नाटक रच रही है, और वो ही निकला, वो ही निकला। मैंने उसको बोला चिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, उसको कुछ भी भेजने दे, कोई दिक्कत नहीं, मेरा नंबर दे दियो, कोई दिक्कत नहीं है। और कुछ नहीं हुआ। एक्चुअली में क्या थी, वो लड़की थी, वो खुद लड़की थी, और वो ऐसे प्रिटेंड कर रही थी कि मैं मेरे को पति को पता चल गया है, अब ये मैं मतलब समझ रहे हो, वो उसका पति, वो लड़का डर जाए ताकि उसको पैसे दे दे। डार्क साइड बता रहा हूँ, डार्क साइड। नेक्स्ट बताता हूँ, नेक्स्ट क्या है, हस्बैंड सॉरी हस्बैंड वाइफ रहता है ना, तो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड उसमें जाते हैं ओयो रूम में, ठीक है, तो वो बिना प्रोटेक्शन के फिजिकल रिलेशन कर लेते हैं, ठीक है, समझना, बिना फिजिकल उसके बिना प्रोटेक्शन के फिजिकल कर लेते हैं। अब लड़की घर पे आती है और बोलती है भाई अपने बंदे को, भाई मैं तो ऐसे प्रेग्नेंट हो गई हूँ, ये वो, हाँ, इसको वो करवाना पड़ेगा। अब भाई लड़का था ऐसे चूतिया था, फट गई उसकी, अब वो डर गया, तो <laughs> तो उसने बोला भाई लड़की से भाई क्या क्या उपाय है इसके बताओ। तो लड़की ने बोला भाई पैसे लगेंगे, वहाँ जाना पड़ेगा, यहाँ जाना पड़ेगा। तो उसने बोला कि जानू मेरे को सारे पैसे आप खुद दे दो, मैं खुद करा लूँगी सब कुछ।
असल में वो लड़की ना तो प्रेग्नेंट थी ना कुछ थी, कुछ भी नहीं थी, नथिंग एल्स, बस पैसे के लिए, समझ रहे हो? डार्क साइड बता रहा हूँ आज। पैसे के लिए उस लड़के को बोला भाई ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, तुम्हारी बेइज्जती हो जाएगी, रेप केस होता है, ये होता है, मतलब इतना डरा दिया बंदा, कम से कम यार उसके बंदे के ढाई लाख तीन लाख रुपए ऐसे ही हड़प लिए और वो बंदा कर्जे में आ गया। हाँ, उसने मेरे को बाद में बताया, फिर मैंने उसको समझाया, हालांकि अब ठीक है वो, मतलब ढाई तीन लाख रुपए में कर्जे में आ गया था। अब देख लो, मतलब इंटेंशन देख रहे हो। अब लड़के तो इतने भोले होते हैं, उनको अब वो ये ना बायोलॉजी तो पढ़ाई नहीं जाती सेवन्थ एट्थ क्लास में, छुड़वा देते हैं वो चैप्टर, फिर बाद में इन चूतियों को पता नहीं रहता क्या है क्या नहीं। हम्म। तो देख लो डार्क साइड देख रहे हो। और दूसरा क्या है, जैसे मान लो बहुत बार क्या होता है ना, कोई बंदा मतलब अच्छे से अच्छी पोस्ट पे है, ठीक है, मतलब पढ़ रहा है, लिख रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो लड़कियां उसको वो कर लेती हैं, फिर उससे पैसे मांगती हैं। मैंने देखा यार बहुत सार बहुत बार लोगों को देखा है, बहुत मतलब पैसे हड़पती हैं, ठीक है। और फिर इसका ना जैसे लोग कहते हैं ना कि यार डार्क साइड क्या है, मैं तुम्हें आज ना डार्क साइड बताऊँ कि होता है ना, लोग कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो जाएगा, तुमने एक वर्ड सुना होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मैं मर जाऊँगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर तुम girlfriend बनाते हो तो क्या होगा मैं बताता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा रेप केस फाइल हो सकता है, ठीक है, और मतलब रेप केस फाइल होगा, रेप केस फाइल होते ही तुम अरेस्ट होगे, ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है। और मुझे दिक्कत पता क्या होती है, मुझे ये दिक्कत ये होती है कि यार जब तुम अरेस्ट होते हो ना, मान लो कोई भी रेप केस फाइल होता है, हालांकि फेक होते हैं, देखो मैं बिल्कुल कह रहा हूँ फेक होते हैं, हम्म, लेकिन इंडिया का सिस्टम क्या है, पहले पकड़ लेते हैं, वो फेक होना ना होना वो कोर्ट में ट्रायल चलता है तब पता चलता है, यानी कि उसमें जब तक टाइम लग जाता है, इतने तुम अरेस्ट हो जाते हो, फिर तुम्हें बेल करनी पड़ती है और मतलब प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है, प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ। एक बार मतलब अगर तुम प्रोसीजर में फंस गए तो फिर तुम्हें प्रोसीजर फॉलो ही करना पड़ेगा। और मुझे सबसे ज़्यादा दिक्कत ये होती है कि यार देखो जो तुम्हारे घर पे मॉम डैड है ना, मतलब स्पेशली माँ होती है ना, मतलब जैसे आपने देखा होगा जब कभी माँ होती है तो उसका बच्चा बाहर खेलने जाता है छोटा सा, तो बोलते हैं भी वो कहाँ गया है, तो कहती बाहर गया है खेलने, आता होगा। तो जब मान लो तुम अरेस्ट हो गए उस दिन, तो उस दिन तुम नहीं आओगे घर पे या फिर जो भी है, तो तुम्हारे घर पे मतलब माँ को क्या फील होगा कि यार मतलब मतलब समझ रहे हो। और उसकी उम्र मैं गारंटी दे रहा हूँ तुम्हारी माँ की पचास से पचास तक तो होगी, चालीस पैंतालीस तक की लाइन में तो होगी ना, पचास की लाइन में तो होगी। तो इस कंडीशन में ना मतलब बॉडी डाउन रहती है, बहुत डाउन रहती है, बीपी लो रहता है, कोई मतलब न्यूज़ आएगी वो संभाल नहीं पाते, पैरों में दर्द रहता है। अब देखो तुम इस उम्र में तुम्हारी माँ को ये पता चले कि तुम अरेस्ट हो गए हो और फिर वो तुम्हारे पीछे भाग रहे हैं, हैं जो तुम्हारी सेविंग है वो पैसा लगा रहे हैं, ले जा रहे हैं, ठीक है, बेल करा रहे हैं। फिर इंडिया में इतने वकील चूतिया बनाते हैं, भाई हो जाएगा, हो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, सब पहले तो मीठी मीठी बातें करके पैसे ले लेते हैं, हम ये करा देंगे वो करा देंगे, फिर बाद में बोलते हैं कि हम भगवान थोड़ी ना है, जज देने वाला तो जज है, ये है वो है, मतलब तुम्हारा मनी भी वो हो जाता है। फिर तुम्हारी सोसाइटी में बेइज्जती हो जाती है कि यार फलाने का तो अरेस्ट हो गया जी, ऐसे ऐसे, और मतलब इतनी बेइज्जती हो जाती है। फिर जो तुम काम कर रहे होते हो, मान लो तुम पढ़ रहे हो या फिर तुम कोई आ, कोई कोई भी काम कर रहे हो, फॉर एग्जांपल मिठाई की दुकान पे हो या फिर तुम शोरूम में हो या फिर तुम कोई अफसर ही हो, कुछ भी हो, मतलब एक्स वाई जेड या पढ़ रहे हो कुछ भी, वो ख़राब हो जाता है, मतलब वो शेड्यूल ख़राब हो जाता है, ठीक है, मतलब तुम्हारी सक्सेस गई जस्ट because of whole. तो that's why I use to say don't destroy your goal for a hole. लेकिन नहीं मुन्ना भैया आओ इनको समझाओ। हम्म।
लो, लेकिन नहीं, तुम्हारी गांड में चनूने चनूने काट रहे हैं।
तो डार्क साइड है भाई, ये डार्क साइड ठीक है, मतलब मैं मानता हूँ बहुत सारी लड़कियाँ अच्छी भी होती है, लेकिन ज़्यादातर लड़कियाँ ऐसे ही होती हैं। अब तुम इंस्टा को देख लो यार, आजकल क्या चल रहा है, हम्म, इंस्टा पे क्या चल रहा है, तुमने तुम्हें नहीं पता क्या दिखा रही हैं वो, अंग प्रदर्शन कर रही हैं, फिर D M for paid collaboration, इतने पैसे दो, ये दो वो दो, मतलब समझ रहे हो। तो दिक्कत किससे होती है? दिक्कत होती है लड़के को। और सारी दिक्कत पता है क्या है? सारी दिक्कत ये है कि यार देखो लड़की कुछ भी करे फंसता लड़का ही है। मतलब कोई तुमने ऐसा केस देखा है कि लड़की ने लड़के को छेड़ा और लड़का अंदर चला गया? नहीं होगा, क्योंकि आईपीसी है ना, जो आईपीसी में धारा 375 76 जो ये है ना, ये जेंडर इक्वालिटी है ही नहीं, ये लड़की के लिए बनाई है। तो इससे दिक्कत है, इसमें फंस दिक्कत मतलब फंस जाता है लड़का। अब उनको लैक ऑफ नॉलेज है, उनको पता है नहीं। हम्म, और मेरा काम है कि तुम्हें प्रिवेंशन करना, प्रिवेंशन मतलब पहले ही बचा लेना। हालांकि जो तुम्हें बाहर के वकील मिलेंगे ना, जब तुम फंस जाओगे ना तब बचाएंगे तुम्हें वो कि ऐसा कर ले, और उसकी भी कोई गारंटी नहीं होती। हम्म, केस, अब तुम एक बात बताओ, और रही बात उसकी केस की, हम्म, केस कितने साल चले कुछ नहीं पता। अब मान लो तुम्हारा तुम अरेस्ट हो गए, ठीक है, अब रेगुलर बेल करवानी है तुम्हें, अब तुम्हें बेल दे ना दे कितना टाइम लगे यार, समझ रहे हो। कम से कम अगर मान लो तुम्हें डिफ़ॉल्ट बेल भी जानी है ना, तो तुम्हें साठ दिन का नब्बे दिन का टाइम लगेगा। डिफ़ॉल्ट बेल वो होती है कि अगर मान लो साठ दिन नब्बे दिन के अंदर अगर पुलिस चार्जशीट पेश नहीं कर पाती तो डिफ़ॉल्ट बेल का वो बन जाता है। तो साठ दिन तो तुमने अंदर काटे ना, हैं, और फिर तुम्हारे घर वाले भाग दौड़ करी, भागे फिरे, सब कुछ करे, मतलब समझ रहे हो। तो दिक्कत किसे होती है? लड़के को। लड़कियों का कुछ नहीं जाता, कुछ भी नहीं जाता भाई, बिल्कुल भी, ठीक है। तो ये डार्क साइड है girlfriend की, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखो, ठीक है। जब भी बनाओ ना सोच समझ के बनाया करो कि यार हाँ भाई नेचर अच्छा है, मतलब सब कुछ देखा करो, ठीक है। और फिजिकल तो यार देखो बिल्कुल मत किया करो तुम ना, मतलब मैंने देखा है लड़के एक बार फिजिकल कर लेते हैं तो और उस चीज़ का लड़की बड़ी फ़ायदा उठाती है। और चीज़ बताता हूँ मैं तुम्हें, हाँ अब तुमने देखा होगा जैसे मान लो कोई लड़का है, ठीक है, और लड़की है, आपस में फिजिकल कर लेते हैं कंसेंट से, सुनना भी मेरी बात, कंसेंट से कर लेते हैं फिजिकल रिलेशनशिप, ठीक है। फिर इनका कोई ब्रेकअप हो जाता है या कोई भी हो जाता है, ठीक है। तो लड़की क्या बोलती है, अभी तूने मेरे साथ सेक्स कर लिया और अब तूने मेरी ज़िंदगी झंड कर दी, यानी मतलब उस चीज़ को फिजिकल को ये ज़िंदगी से जोड़ देती हैं, तूने तो मेरी ज़िंदगी ख़राब कर दी, अरे तूने तो मेरी ज़िंदगी ख़राब कर दी सेक्स करके, अरे भाई तूने अपनी मर्ज़ी से, अरे लाली तूने अपनी मर्ज़ी से तूने फिजिकल किया है, आज तू बोल रही है कि तू भी मेरी ज़िंदगी ख़राब कर दी, ये कर दी। तो इसमें ना दो बातें आती हैं, अगर तुम मान लो सेक्स करते हो ना, फिजिकल रिलेशन बनाते हो कंसेंट से भी, तो इसका साइड इफेक्ट क्या है, दो काम करेगी वो, या तो तुम्हें लीगली फंसाएगी कि भाई तुमने मेरे साथ ऐसा किया, मैं कोर्ट जाऊँगी, मैं पुलिस के पास जाऊँगी, ये जाऊँगी वो जाऊँगी, ठीक है। एक तो हो गया ये वाला। एक होता है मेंटली टॉर्चर करेगी, मान लो उसकी इतनी औकात नहीं है वो कोर्ट जा सके और तुम्हें पता है कि ये कोर्ट वोर्ट नहीं जाएगी, लेकिन वो तुम्हें फ़ोन पे डेली तंग करेगी, तूने मेरे साथ ऐसा कर दिया, तूने मेरी ज़िंदगी झंड कर दी, तूने मेरे साथ सेक्स कर लिया, मतलब वो सेक्स को जोड़ देगी ज़िंदगी से, हालांकि इसका कोई लेना देना नहीं है। भाई तू इतनी ज़िंदगी वाली बन रही थी तो कुछ करना लाइफ में बड़ा, इससे ज़िंदगी का क्या लेना देना, हुँ? और तूने अपनी मर्जी से भी तो किया है, उल्लू की पट्टी, तू ये भी तो देख तूने अपनी मर्जी से किया है, हैं? पहले होते थे वो रेप, तुमने देखा होगा मूवीज़ में, पुरानी मूवीज़ में, और उसको बोलते थे कि इज्जत लुट गई, और उसके बाद लड़की सुसाइड कर लेती थी। अब क्या हो रहा है, अपनी मर्जी से जाते हैं, ये सब कुछ करते हैं, फिर बाद में लड़के पे आरोप लगा देते हैं अगर कोई बात बिगड़ जाती है कि भाई इसने मेरे साथ ऐसा करा और इसने मेरी ज़िंदगी झंड कर दी।
उसको लीगली ना तो उसको मेंटली टॉर्चर करेगी, मेंटली भी तूने मेरा लाइफ ख़राब कर दी है, तूने मेरा मतलब मेरी ज़िंदगी झंड कर दी, मतलब अरे भाई तेरा सेक्स से ज़िंदगी झंड के क्या लेना देना है। हालांकि तू मेंटली टॉर्चर हो गई है जो भी है मान लो, तो तू भी तो गई थी देवी मैया, तू नहीं तो गई थी, हैं? आधार कार्ड अपना तू ही तो लेके गई थी, थोड़ी बहुत तो शर्म कर, तू नहीं गई थी हैं भाई? जिस दिन तू ओयो जा रही थी जो सब करने, तुझे नहीं पता था क्या हो रहा है, हैं? हैं? इतना ना भोला मत बना करो, मतलब होता है ना भोला बन जाते हैं, सर मेरे को तो पता नहीं था, ये होता है, हम हमें नहीं पता तो उसने कोल्ड ड्रिंक पिला दी। अरे यार सबको पता है ओयो में क्या होता है, प्राइवेट रूम में क्या होता है, तुम्हें नहीं पता है। और जिस दिन तूने अब, अब एक बात तो ओयो में जाते हैं, प्राइवेट कार्ड लेके जाते हैं ना अपना आधार कार्ड, सॉरी आधार कार्ड लेके जाते हैं, तो तुम्हें नहीं पता जिस दिन तुमने आधार कार्ड अपने बैग में रखा होगा, सब कुछ करा होगा, तू ही थी ना वो, याद कर, तू ही थी ना वो, फिर फिर क्यों फंसा रही है लड़की लड़के को? तो भाई ये डार्क साइड होते हैं। तो इससे अच्छा मैं कह रहा हूँ संभल जाओ, अपनी फैमिली पे ध्यान दो, छोड़ो चक्कर, ठीक है। और इससे ज़्यादा मैं नहीं समझा सकता। होते हैं भाई डार्क साइड हैं, मैं बस क्या बताऊँ ना। तो एक काम करना, तुम कभी ना उस बंदे से मिल लेना जिसके ऊपर रेप केस चल रहा होगा, ठीक है, अपने आप बता देगा भाई, मतलब वो कहेगा कि यार कहाँ फंस गया मैं, मतलब इनके चक्कर में, मतलब खामा ही खाई बिना बात। लड़कियाँ अच्छी भी होती हैं, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन हरामपना ज़्यादा ही मच रहा है, मैं आपको सही बता रहा हूँ। एक मेरी क्लाइंट थी, क्लाइंट क्या ऐसी थी, तो वो क्या करती थी, शादी डॉट कॉम पर जाती थी, हैं, और आईडी बना लेती थी, लड़कों से मिलती थी, मीटअप करती थी, फिजिकल करती थी अपनी मर्जी से, सब कुछ अपनी मर्जी। फिर बाद में जैसे वो करती थी ब्लैकमेल, मतलब हनी ट्रैप पड़ती कि एक तरह से कि भाई इतने पैसे देने तेरे पे रेप केस करूँगा, करूँगी, ये करूँगी, वो करूँगी, और इतना पैसा हड़प लिया उसने, मतलब अब देख लो। तो डार्क साइड चल रहा है यार, डार्क साइड। और दूसरी टिप ये है कि कभी भी तुम्हें कोई लड़की बुलाने आए ना, मतलब बुलाने बुलाती है कि मान लो वहाँ पे आ जाओ बाबू यहाँ पे, भाई मत जाया करो, मत जाया करो यार, तुम्हारी फैमिली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इससे बढ़िया अगर मैं तुम्हें सॉल्यूशन दूँ, मैं देखो यार फैक्ट बता रहा हूँ, इससे बढ़िया ना तवायक बढ़िया है। तवायक समझते हो? समझ जाओ, तवायक मतलब वही कॉल गर्ल्स, वो बढ़िया है। कम से कम उनकी एक पेमेंट तो है, पता तो चल जाता है भाई इतने में लेगी, इतने में देगी, और सब सब क्लियर, ठीक है। इनका क्या है, तुम्हें वेग है सब कुछ पता ही नहीं है, कब इसकी बुद्धि फिर जाए, कभी तुम्हें जेल में करा दे, कभी तुम्हें मेंटली टॉर्चर कर दे, समझ रहे हो। तवायक में क्या है, तवायक में तुम गए, लिया सर्विस ली, निकल लिया, आ गए, वो अच्छा है, मेंटली टॉर्चर तो नहीं है। अगर तुम्हें ज़्यादा तुम्हारे बॉडी के हार्मोन ज़्यादा ही वो हो रहे हैं तो वो अच्छा है, लेकिन इन पचड़ों से तो बचो। मैं नहीं चाहता कि यार तुम्हारी मॉम डैड कभी रोएं इनके चक्कर में कि भाई बेटा अंदर पड़ा है, ठीक है। मेरे को यार सबसे बुरी चीज़ वही लगती है कि भाई इनके चक्कर में, इन लड़कियों के चक्कर में लड़का मतलब उसने कुछ नहीं करा, बस वो है कि प्रोसीजर ही ऐसा है, फंस जाता है, फिर माँ बाप रोते रहते हैं ऐसा हो गया ऐसा हो गया, फिर वो फाइनेंशियली डाउन चले जाते हैं बेचारे। यार उनकी मेहनत की कमाई है, तुम्हें क्या लग रहा है बेल फ्री में हो जाती है, हैं? अगर मान लो रेगुलर बेल हट जाए ना, मतलब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से हट जाए, हाई कोर्ट जाना पड़ता है। हाई कोर्ट ऐसी समझ रहे हो क्या तुम, पैसे लगते हैं भाई, पैसे हैं। अब बताओ, आना जाना, फिर वहाँ वकीलों की फ़ीस देना है, और उसकी भी कोई गारंटी नहीं है।
मैं बता रहा हूँ आपको, गारंटी नहीं है कि बेल बेल हो जाएगी। शुरू में सब बोलते हैं हम करा देंगे, हम करा देंगे, बाद में कोई कुछ नहीं है भाई। फिर ट्रायल लड़ना पड़ता है लड़के को, डिफेंस करना पड़ता है, समझ रहे हो। तो एक मतलब फंस जाता है खामा खाई, लेना देना नहीं, मतलब फंस गया बेचारा, मतलब होता ना उड़ता हुआ तीर लिया था और फंस गया। और दूसरी बात, हाँ दूसरी बात बताता हूँ मैं तुम्हें, और आजकल चल रहे हैं ना ये सोशल मीडिया पे इंस्टा वो चल रहे हैं influencer, how to make girl girlfriend, ये कि भी कैसे लड़की पटाएं, ये पटाएं। भाई इन बवासीरों से दूर रहो, मैं तुम्हें सही बता रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि जिस दिन तुम फंसोगे ना, जिस दिन तुम फंसोगे, ये तुम्हारा कोई बेल वेल करना नहीं आएगा। इनको बस व्यूज़ बटोरने हैं, पैसा कमाना है, मज़े लेने हैं, ठीक है। और इससे कुछ तुम्हारा घर नहीं चल रहा। देखे ना बहुत सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी इंस्टाग्राम पे, स्क्रॉल करते रहो तुम, या फिर यूट्यूब पे, लड़कियों को ये पसंद है, लड़की, अरे भाई उसको घंटा कुछ भी पसंद हो, हमें क्या लेना है, तुम अपने काम से काम रखो ना। और, और मैंने देखे इतने व्यूज़ आते हैं उन वीडियोज़ के, इतने व्यूज़ आते हैं भाई, मतलब जन-, जनता इतनी चूतिया है, उनको देखे जा रही है, देखे जा रही है, हम्म? क्योंकि ये बेल नहीं कराएंगे तुम्हारी, हम्म? बेल कराएगा बेटा एडवोकेट ही, और एडवोकेट कराएगा बाद में। अब ये एडवोकेट तुम्हें समझा रहा है prevention is better than cure, तो इस एडवोकेट की सुन लो भाई, अपनी लाइफ बचा लो, मत पड़ो इन चक्करों में, ठीक है। तभी मैं कहता हूँ don't destroy your goal for a hole, पर नहीं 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 मानते। वो ये ना कौन सीखा है सिर्फ बातों से, सबको एक हादसा ज़रूरी है। तो जब तुम्हें हादसा मिल जाएगा ना तब तुम मुझे याद करोगे, उससे पहले तुम्हें समझ नहीं आएगा। हम्म? यार मैं इसलिए बताता हूँ क्योंकि ना मैं डेली न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ, मैं आपको सही बताऊँ, ठीक है। तुम भी स्टार्ट करो न्यूज़पेपर पढ़ना, उसमें बहुत सारी खबर आती हैं, मतलब अपने आप पता चल जाता है क्या हो रहा है सोसाइटी में। और फिर बहुत सारे केसेस भी आते हैं हमारे पास कि हाँ यार प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए कि ऐसा ऐसा ही है, तो मैं मेरे को पता है कि क्या इंटेंशन रहता है लड़कियों का, ठीक है। लड़कियों का यही रहता है, अगर उनकी बात बिगड़ी तो तुम्हें 376 डालेंगे, गारंटी है, ठीक है। लोग कहते हैं ना ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो जाएगा, तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा ही हो जाएगा तो जेल चला जाएगा, सीधी बात, ठीक है। अब आगे समझ में तो ठीक है ना, तो अपनी ऐसी तैसी करा, इससे ज़्यादा मैं नहीं समझा सकता, ओके। दिवाली है, चिल कर, ओके बाय।
महेश दल्ले। बेड़ा गल्ले बेनी बाप तेरा नल्ला है। लौड़ा हुक्का मेरा ममता मेरी चल्ला है। ममता नंगी लेटी।